यहाँ पर आप सीखते हैं बिल्कुल शुरुआत से इंग्लिश पढ़ना। छोटे छोटे वाक्य होंगे, रोज़ाना प्रयोग होने वाले शब्द होंगे, जिनका हिंदी में यहाँ पर आप मीनिंग सीखेंगे। वाक्यों का हिंदी में Translation होगा, यानी कि हिंदी में अनुवाद होगा, जिससे धीरे धीरे आपको इंग्लिश पढ़ने के साथ साथ सही वाक्यों की पहचान होगी, उनको आसानी से समझ पाएंगे। इस क्लास में आप ढेर सारे ऐसे सेंटेंसेस और वर्ड्स को सीखेंगे जो रोज़ाना आपके काम आते हैं और कंटिन्यू इस प्रोसेस को, यानी लगातार इस प्रोसेस को अप्लाई करने से, जारी रखने से आप अपने इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं।
आज के यहाँ पर जो भी सेंटेंसेस होंगे ये होंगे प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के। प्रेजेंट टेंस जो है उसका कंटिन्यूअस टेंस रहेगा। इसमें अगर हिंदी में जैसे पहचान देखेंगे, अब जो भी यहाँ पर हिंदी में सेंटेंसेस आएंगे तो अनुवाद होगा रहा है, रही है या रहे हैं से। फिर है यहाँ पर ही है सब्जेक्ट यानी वह, तो इसके साथ इज़ लगेगा। अगर सब्जेक्ट she है, ये लड़के के लिए, शी किसी लड़की के लिए, स्त्री के लिए, इसके साथ भी इज़ आएगा, यानी ही के साथ भी इज़ और शी के साथ भी इज़। इज़ क्या है? ये हेल्पिंग वर्ब है, यानी कि सहायक क्रिया। इट के साथ भी इज़ आएगा, इट इज़. इट यानी किसी वस्तु के लिए, जानवरों के लिए, नॉन लिविंग थिंग्स के लिए। फिर है दे, दे यानी कि वे या वे सब, तो यहाँ पर दे के साथ आर आएगा जो कि एक हेल्पिंग वर्ब है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस की। फिर यहाँ पर वी के साथ भी आर आएगा, ये भी हेल्पिंग वर्ब है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस की, वी आर। फिर है यू, वी का मतलब हम या हम सब, यू का मतलब तुम या आप, यू के साथ भी आर हेल्पिंग वर्ब आएगी। फिर आई अगर सब्जेक्ट आएगा तो आई के साथ एम हेल्पिंग वर्ब आती है। तो इस तरीके से ही के साथ इज, शी के साथ इज, इट के साथ इज, यानी he is, she is, it is, it is. फिर है दे के साथ आर, तो they are, we are, you are. तो ये सब्जेक्ट के अनुसार ही हेल्पिंग वर्ब आती है आई के साथ एम। फिर ये तो रही हेल्पिंग वर्ब, लेकिन मेन वर्ब यानी मुख्य क्रिया आएगी ना प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में। जैसे प्ले जो है मेन वर्ब है, अब प्ले में आईएनजी लग जाएगा तो ये मुख्य क्रिया प्लेइंग आएगी प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में। पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में भी इसी तरीके से वर्ब में आईएनजी लगेगा, लेकिन अभी जो वाक्य प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के होंगे तो प्ले का प्लेइंग बनाना है, कुक का कुकिंग बनाना है। प्ले का मतलब खेलना, कुक का मतलब भोजन पकाना।
फिर यहाँ पर आईएनजी लगा है इन वर्ब्स में, ये जो कि एक मुख्य क्रिया है, मेन वर्ब है। मेक, मेक का मतलब बनाना, मेकिंग आएगा यहाँ पर प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में, यानी मेक के साथ आईएनजी लग जाएगा। यहाँ पर ई को हटाकर आईएनजी लगा है, तो आईएनजी लगाने के भी कुछ नियम रूल्स होते हैं। तो यहाँ तक तो बात रही कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का जब अनुवाद करेंगे तो आपको पता रहना चाहिए कि हेल्पिंग वर्ब कौन से सब्जेक्ट के साथ कौन सी हेल्पिंग वर्ब आ रही है, मेन वर्ब किस तरीके से आईएनजी रूप में आ रही है, और इसकी जो पहचान है, आइडेंटिफिकेशन है, रहा है, रही है, रहे हैं से होगी। चलिए अब यहाँ से आ जाते हैं सेंटेंसेस जिनको पढ़ेंगे english reading के साथ, प्रोनाउंसिएशन के साथ और Translation के साथ। What are you doing, what का मतलब क्या। अब यहाँ पर ये सब्जेक्ट you है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये प्रश्नवाचक वाक्य है, लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा है। तो ये कैसे बनेगा, डब्ल्यू एच फैमिली आ जाएगी, what, where, when, फिर उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आएगी। जैसे यहाँ पर आई है हेल्पिंग वर्ब are, तो व्हाट का मतलब क्या, यहाँ आर जो है क्यों आया, क्योंकि सब्जेक्ट you है और मैंने अभी बताया था यू के साथ जो हेल्पिंग वर्ब है ना वो आर आएगी। फिर मेन वर्ब do है तो डूइंग हो जाएगा, आईएनजी लग जाएगा। डू का मतलब करना, क्या, यू का मतलब तुम, अब डू का मतलब करना तो कर रहे हो, तो रहा है, रही है, रहे हो, इस तरीके से अनुवाद हो जाएगा। तो what are you doing, तुम या आप क्या कर रहे हो। फिर है आई, आई के साथ एम हेल्पिंग वर्ब आई है तो I am doing, अब यहाँ पर डू का डूइंग हो गया, ठीक है, is M R जो हेल्पिंग वर्ब है उसके बाद में मेन वर्ब यानी डू है तो डूइंग बन जाएगा, I N G लग जाएगा। तो मैं कर रही हूँ, डू का मतलब करना, तो एम डूइंग यानी कर रही हूँ, क्या कर रही हूँ या कर रहा हूँ, होमवर्क यानी गृह कार्य, तो I am doing homework. फिर है she, she यानी वह, शी किसी लड़की के लिए, शी के साथ is doing yoga, अब वह डू मतलब करना तो कर रही है, is doing कर रही है योगा, वह योगा कर रही है, she is doing yoga. फिर है व्हाट, अब जैसे मैंने बोला डब्ल्यू एच फैमिली से जब प्रश्नवाचक वाक्य बनाएंगे तो व्हाट का मतलब क्या, अब व्हाट के बाद में आर आया है, सब्जेक्ट you है, इसलिए यू के साथ आर लगता है। तो what are you doing यानी तुम क्या कर रही हो, इन यानी में, the park, park में, टुडे यानी कि आज, आज तुम पार्क में क्या कर रही हो।
What are you doing in the park today. फिर आगे है I am playing. Play का मतलब खेलना, तो मैं एम क्यों आया, क्योंकि मैंने शुरू में ही बता दिया कि आई के साथ एम आएगा। तो I am playing, play का मतलब खेलना, तो मैं प्ले, प्लेइंग, एम प्लेइंग यानी खेल रही हूँ या खेल रहा हूँ। विद के साथ, विद का मतलब के साथ, किसके साथ, माय मेरे डॉग के साथ, कुत्ते के साथ। तो I am playing with my dog, मैं अपने डॉग के साथ, कुत्ते के साथ खेल रही हूँ। फिर आगे है हैव अ पिकनिक, जैसे हैव अ पिकनिक, तो इस पूरे का मतलब पिकनिक मनाना, हैव मनाने के सेंस में, तो हैव अ पिकनिक यानी कि पिकनिक मनाना, पिकनिक मना रहे हैं तो हैव अ पिकनिक वर्ड का यूज़ होगा। फिर देखिए आगे I am having a picnic, जैसे हैव अ पिकनिक का मैंने बता दिया, अब हैविंग हो गया क्योंकि कंटिन्यूस टेंस में इसको लिया है, तो मैं मना रहा हूँ पिकनिक विद यानी के साथ, माय फैमिली मेरा परिवार, मेरे परिवार के साथ मैं पिकनिक मना रहा हूँ। तो पिकनिक मनाने की अंग्रेज़ी मैंने बताई, हैव ए पिकनिक करके वर्ड आएगा तो पिकनिक मनाना इसका हिंदी में मतलब निकलेगा। तो I am having a picnic with my family, मैं अपने परिवार के साथ पिकनिक मना रहा हूँ। फिर है व्हाट, व्हाट फूड यानी क्या खाना, क्या खाना, आर, आर है you subject है इसलिए आर ईटिंग, ईट का मतलब खाना। अब कंटिन्यूस Tenses में I N G जो है मेन वर्ब के साथ में आपको मिलेगा। फिर यहाँ पर है what food are you eating यानी क्या फूड, क्या भोजन तुम खा रहे हो। ईट का मतलब खाना होता है, तो आर ईटिंग का साथ में मतलब आ जाएगा खा रहे हो। फिर यहाँ पर है वी, हम, आर एंजॉइंग, एंजॉइंग का मतलब अच्छा लगना, मज़े लेना, आनंद लेना। सैंडविचेस, तो हम जो है आनंद ले रहे हैं, वी आर एंजॉइंग सैंडविचेस। फिर है फ्रूट्स एंड सम कुछ स्नैक्स, इन सब का हम मज़े ले रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। तो we are enjoying sandwiches, fruits and some snacks. फिर है I am watching, watch का मतलब देखना, तो एम वॉचिंग देख रहा हूँ, क्योंकि आई सब्जेक्ट इसलिए रहा हूँ आ जाएगा। I am watching मैं देख रहा हूँ, क्या द न्यूज़ समाचार, न्यूज़ देख रहा हूँ मैं। फिर है I am making, make का मतलब होता है बनाना, बनाना ब्रेकफास्ट, मैं ब्रेकफास्ट बना रहा हूँ। I am making breakfast. मैं ब्रेकफास्ट बना रहा हूँ, नाश्ता बना रहा हूँ या बना रही हूँ। फिर है व्हाट इज़ योर ब्रदर, यानी क्या इज़ डूइंग यानी कर रहा है, क्या कर रहा है तुम्हारा भाई, your brother. What is your brother doing, तुम्हारा भाई क्या कर रहा है। तो एक सीक्वेंस होता है सेंटेंसेस का, जब डब्ल्यू एच फैमिली आ जाएगी तो इसके बाद जस्ट हेल्पिंग वर्ब जिस भी सेंटेंस की होगी। फिर यहाँ पर सब्जेक्ट है योर ब्रदर यानी कि तुम्हारा भाई, फिर यहाँ है डूइंग जो कि एक मेन वर्ब है। तो इसी तरीके से बनाएंगे, ना कि इज से पहले हम आप योर ब्रदर लिख दें तो आगे पीछे नहीं कर सकते, ये सीक्वेंस होता है। What is your brother doing, तुम्हारा भाई क्या कर रहा है। फिर है ब्रदर इज वॉशिंग यानी धो रहा है, इज वॉशिंग धो रहा है, वॉश का मतलब धोना, तो वॉशिंग इज वॉशिंग तो धो रहा है। हिज यानी उसकी कार, ये जो ब्रदर है इसके लिए हिज आया है, यानी वो अपनी उसकी कार धो रहा है। ब्रदर जो है भाई जो है वो कार धो रहा है। फिर है व्हाट इज क्या, फिर इज डूइंग यानी कर रही है योर सिस्टर तुम्हारी बहन। What is your sister doing, तुम्हारी बहन क्या कर रही है। तो शी वह इज प्लेइंग यानी खेल रही है। शी इज प्लेइंग विद के साथ हर पपी यानी अपने जो पपी के साथ है वो खेल रही है, पिल्ले के साथ। अब यहाँ पर शी जो है इसके लिए हर का यूज़ हुआ है, शी एक लड़की है तो इसके लिए हर का यूज़, हिज का यूज़ हुआ था लड़के के लिए तो हर का यूज़ होगा लड़की के लिए। हिज और हर क्या है, प्रोनाउन। तो यहाँ पर देखें वेयर इज़ योर मदर यानी तुम्हारी मदर माँ कहाँ है। अब यहाँ पर ऐसा नहीं पूछा है कि कर रही है, कोई कहीं पर है, ठीक है, कोई कहीं पर है तो वहाँ पर भी इज एम आर का यूज़ होगा, इज एम आर का यूज़ होगा, वहाँ पर कोई मेन वर्ब नहीं आएगी। अब कहाँ है, कोई कहीं पर है, कमरे में है, बाहर है, तो यहाँ पर मदर के बारे में पूछा जा रहा है क्या कर रही नहीं है, कहाँ है, तो इज का यूज़, सिर्फ इज का। फिर है व्हाट इज, क्या इज, इज है शी के लिए, शी के साथ भी इज का यूज़ होता है, तो व्हाट इज शी डूइंग। अब यहाँ पर पूछा है शी जो है वो मदर है तो वह क्या कर रही है, व्हाट का मतलब क्या। अब यहाँ पर करने की बात कही गई है, पहले पूछा कहाँ है तो इज का यूज़ हुआ था, लेकिन इज डूइंग अब करने की बात हो रही है तो डू के साथ आई एन जी, यहाँ पर मेन वर्ब है डूइंग, कर रही है। तो वह क्या कर रही है? What is she doing. तो इज़ के बाद में सब्जेक्ट और फिर मेन वर्ब। फिर देखिए she is, वह is washing, wash का मतलब धोना, तो धो रही है द डिशेस. डिशेस का मतलब यहाँ पर बर्तन की बात है, तो she is washing the dishes यानी वह बर्तन धो रही है। फिर है शी, वह is chopping, chop का मतलब काटना होता है, तो काट रही है। Is is chopping काट रही है, वह काट रही है। अ, अब यहाँ पर जो है इसका प्रोनाउंसिएशन क्यूकम्बर है, कुकुम्बर ना करके आप क्यूकम्बर इसका उच्चारण प्रोनाउंसिएशन करें। यहाँ पर हिंदी में लिखा भी गया है। तो she is chopping a cucumber यानी कि वह क्यूकम्बर खीरा काट रही है। She is chopping a cucumber. फिर आगे है शी, वह is making, make का मतलब बनाना, तो is making बना रही है। क्या है? सैलेड। तो यहाँ पर सलाद हिंदी में और सैलेड इंग्लिश में उच्चारण लिखा है। तो एज वेल, एज वेल का मतलब भी, एज वेल, तो she is making salad as well यानी वह सैलेड भी बना रही है, सलाद भी बना रही है। फिर है सैलेड यानी कि सलाद, इज़ है गुड यानी अच्छा, फॉर हेल्थ यानी कि हेल्थ के लिए, शरीर के लिए, फॉर के लिए। फिर यहाँ पर इज़, इज़ का यूज़ यानी कोई कुछ है, इसके अनुवाद में भी हम इसका यूज़ करेंगे, कोई कुछ है के सेंस में, मतलब में। तो यहाँ पर मेन वर्ब नहीं होगी, यानी कोई कुछ है तो क्या है, सैलड जो है अच्छा है हेल्थ के लिए, तो इज़ का यूज़। फिर देखिए वेयर, कहाँ, इज़ द ग्रैंडफादर यानी दादाजी कहाँ पर है, तो यहाँ पर कहाँ है पूछा गया है, कोई कहीं पर है तो इज़ का यूज़, मेन वर्ब यहाँ पर नहीं है। ऐसे वाक्य इसी तरीके से जो बनाए जाएंगे और पढ़े जाएंगे, अनुवाद किया जाएगा। फिर है यहाँ I want यानी मैं चाहता हूँ, टू प्ले यानी खेलना, विद के साथ, हिम उनके साथ, किसके साथ, ग्रैंडफादर के साथ। I want to play with him, मैं उनके साथ खेलना चाहता हूँ या खेलना चाहती हूँ। तो वॉन्ट यहाँ पर क्या है, मेन वर्ब है वॉन्ट। फिर देखिए ही, वह Is watching, watch का मतलब देखना, तो देख रहे हैं, is watching देख रहे हैं क्या? टीवी, वह टीवी देख रहे हैं। He is watching TV. He is teaching, तो टीच का मतलब होता है पढ़ाना, तो पढ़ा रहे हैं राइट now यानी कि अब, अभी इस वक्त, तो he is teaching right now, वह इस वक्त अभी पढ़ा रहे हैं। What, what यानी कि क्या, आर यू डूइंग, आर और डूइंग साथ में इसका मतलब डू का मतलब करना, तो आर डूइंग का मतलब कर रहे हो, हो रहे हो इसलिए क्योंकि you subject है, तो यू के लिए यानी तुम या आप, तो तुम या आप क्या कर रहे हो दिस इवनिंग, दिस इवनिंग यानी कि आज शाम, दिस इवनिंग इस शाम, आज शाम क्या कर रहे हो, what are you doing this evening. फिर है वाई आई आर, तो यहाँ पर वाई का मतलब क्यों, आर और यहाँ पर आस्क का आस्किंग, आस्क का मतलब पूछना, तो पूछ रहे हो, यू का मतलब तुम, तुम क्यों पूछ रहे हो, क्यों है क्योंकि वाई है यहाँ पर, डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड है और इसका हिंदी में मतलब क्यों, तो वाई आर यू आस्किंग, रीज़न पूछने के लिए, कारण पूछने के लिए कि तुम क्यों पूछ रहे हो, वाई आर यू आस्किंग। फिर आर के बाद में सब्जेक्ट है, फिर मेन वर्ब है, यही सीक्वेंस चलता है जो सेंटेंस है उनको बनाने के लिए, लिखने के लिए। फिर है आई एम, मैं हूँ, अब मैं हूँ फ्री यानी कि खाली, दिस इवनिंग आज शाम, इस शाम यानी आज शाम मैं बिल्कुल फ्री हूँ, खाली हूँ, कोई काम नहीं है मेरे पास। तो कोई कहीं है या कुछ है तो फ्री होना, तो यहाँ पर भी इज एम आर का यूज़ होगा। तो यहाँ पर सब्जेक्ट आई है इसलिए एम लगा है, अगर ही शी होता तो इज आ जाता। व्हाट इज़ बॉदरिंग, यहाँ पर बॉदर का मतलब परेशान करना, परेशान होना, किसी वजह से परेशान करना, तो क्या परेशान कर रहा है। फिर यहाँ पर कॉमा लगाकर यू आ गया है कि यू का मतलब तुम्हें, तो क्या परेशान कर रहा है, व्हाट इज़ बॉदरिंग, फिर रुक कर यू यानी कि तुम्हें, इस तरीके से है ये अगला सेंटेंस। फिर आगे है आई एम वॉशिंग, मैं अब वॉश का मतलब धोना, तो धो रहा हूँ, माय मेरे हैंड्स यानी कि हाथ, मैं मेरे हाथ धो रहा हूँ, I am washing my hands. I am cleaning, clean का मतलब साफ करना, तो मैं साफ कर रहा हूँ the mirror, I am cleaning the mirror, मैं मिरर साफ कर रहा हूँ। फिर है दे, वे आर लाफिंग, लाफ का मतलब हंसना, तो हंस रहे हैं, they are laughing a lot यानी बहुत, वे बहुत हंस रहे हैं, they are, they are laughing a lot.
राम एंड श्याम, राम और श्याम आर सिटिंग यानी बैठे हुए हैं। Ram and Shyam are sitting बैठे हुए हैं ऑन द सोफा. ऑन मतलब पर, किसके ऊपर? सोफे के ऊपर बैठे हुए हैं। Ram and Shyam are sitting on sofa. Ram is playing, is play का मतलब खेलना, तो खेल रहा है। राम इज प्लेइंग विद के साथ हिज वीडियो गेम, यानी राम के लिए हिज का यूज़ हुआ है, यानी उसके वीडियो गेम के साथ वह खेल रहा है, उसके अपने वीडियो गेम के साथ। फिर है श्याम इज प्लेइंग, श्याम खेल रहा है, मतलब श्याम खेल रहा है विद के साथ हिज टॉय कार, उसकी जो टॉय कार है उसके साथ खेल रहा है। फिर है कार, टॉय कार के बाद में ऑन यानी पर द फ्लोर यानी कि फर्श के ऊपर, ऑन यानी पर, किसके ऊपर? फ्लोर के ऊपर, फर्श के ऊपर। Shyam is playing with his toy car on the floor. फिर है शी इज सिटिंग, वह बैठी हुई है, बैठी हुई है इज सिटिंग एट यानी पर, हर डेस्क, डेस्क पर बैठी हुई है। She is sitting at her desk. अब हर का यूज़ हुआ है, शी है लड़की है इसलिए हर का यूज़। शी इज टाइपिंग यानी वह टाइप कर रही है, वह लड़की on her, on her laptop, on यानी पर, किसके ऊपर? अपने लैपटॉप के ऊपर, her laptop. He is living, he यानी वह है, लिविंग इज लिविंग, लीव का मतलब होता है यहाँ पर किसी स्थान और व्यक्ति को छोड़कर जाना, तो वह ही इज लिविंग नाउ यानी कि वह अब, वह अब जा रहा है, ही लड़का है, तो ही इज लिविंग नाउ, वह अब जा रहा है। तो जा रहा है का सेंस यानी मतलब यानी जिस स्थान पर है उस स्थान को छोड़कर वो किसी अन्य स्थान पर जा रहा है, लीव हो रहा है वहाँ से, तो he is living now. I am going, go का मतलब जाना, तो आई के साथ एम, तो आई एम गोइंग मैं जा रहा हूँ, कहाँ? टू द किचन, किचन की तरफ जा रहा हूँ, तो I am going to the kitchen. फिर है I have to, have to, I यानी मुझे, हैव टू का अपना अलग मतलब है कि करना है, किसी को कोई काम करना है, तो आई हैव टू मुझे करना है, क्या करना है? मेक बनाना है, डिनर यानी रात का भोजन, तो मुझे रात का भोजन डिनर बनाना है। I have to make dinner, I have to make dinner, ये अलग है इज एम आर से। फिर है दे लाइक, उन्हें या उन सबको, उसे, तो उन्हें लाइक पसंद है, टू कुक पकाना, भोजन पकाना, टुगेदर एक साथ, they like to cook together. Cook का मतलब यहाँ पर साथ में ही लेंगे कि खाना पकाना, भोजन पकाना, they like to cook together.
एक साथ, टुगेदर एक साथ। एवरीवन हर कोई, इज़ वेटिंग, वेट का मतलब इंतज़ार करना, तो एवरीवन हर कोई, प्रत्येक, इज़ वेटिंग इंतज़ार कर रहे हैं, फॉर यू, फॉर यानी फॉर के बाद यू यानी आपका, फॉर यू हर कोई आपका इंतज़ार कर रहे हैं, तो everyone is waiting for you. I am coming, come का मतलब आना, तो एम कमिंग यानी मैं आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, एम कमिंग तो मैं आ रहा हूँ। टॉम इज़ गोइंग, गो का मतलब जाना, तो इज़ गोइंग यानी जा रहा है, टू द बाथरूम, कहाँ जा रहा है? बाथरूम जा रहा है। Tom is going to the bathroom. He is brushing, वह ब्रश का मतलब दांत साफ करना, तो हिज यानी उसके अपने टीथ को, यानी वह दांतों को साफ कर रहा है। He is brushing his teeth, वह अपने दांतों को साफ कर रहा है। आर क्या, अब जैसे इज एम आर शुरू में आ जाएंगे तो क्या से अनुवाद होगा, तो आर और स्लीपिंग का अनुवाद साथ में रहेगा। स्लीप का मतलब सोना, तो क्या, और दे का मतलब वे, तो क्या वे सो रहे हैं? आर दे स्लीपिंग, क्या वे सो रहे हैं? तो दे, वे आर टॉकिंग, क्या है यहाँ पर? टेकिंग है, टॉकिंग नहीं है, एल नहीं है, तो they are taking a, take a bath यानी नहाने के लिए यूज होगा ये वर्ड, तो वे नहा रहे हैं, तो they are taking a bath. Have fun, have fun का मतलब मज़े करना, तो हैव फन इस वर्ड का मतलब मज़े करना, तो they are having, they are having so much fun, तो हैव फन का मतलब बताया मज़े करना, तो सो मच का मतलब बहुत ज़्यादा, तो वे बहुत ज़्यादा मज़े कर रहे हैं। They are having so much fun, they are having so much fun, वे बहुत ज़्यादा मज़े कर रहे हैं, तो सो मच का मतलब बहुत ज़्यादा। टॉम इज़ लाइंग, तो लाइंग का मतलब लेटे होना, लाई मतलब लेटे होना, तो इज़ लाइंग है तो ले, लेटा हुआ है। Tom is lying on his bed यानी ऑन पर यानी उसके बेड पर वो लेटा हुआ है, तो Tom is lying on his bed. फिर है हिज पेरेंट्स यानी उसके पेरेंट्स माता पिता, are knocking at the door यानी दरवाजे को नॉक कर रहे हैं, खटखटा रहे हैं। नॉक का मतलब खटखटाना, तो आर नॉकिंग खटखटा रहे हैं। His parents are knocking at the door, door को नॉक कर रहे हैं। फिर है दे वे आर ओपनिंग, ओपन का मतलब खोलना, तो आर ओपनिंग खोल रहे हैं द डोर दरवाजे को, वे दरवाजे को खोल रहे हैं। They are opening the door. The kids बच्चे, द किड्स बच्चे आर लुकिंग, लुक का मतलब देखना, तो आर लुकिंग देख रहे हैं, आउट बाहर, ऑफ द विंडो यानी खिड़की से बाहर जो बच्चे हैं वो देख रहे हैं। The kids are looking out of the window, खिड़की से बाहर बच्चे देख रहे हैं। अ फॉक्स, एक फॉक्स लोमड़ी, इज चेजिंग, चेज का मतलब पीछा करना, तो एक फॉक्स जो है लोमड़ी जो है पीछा कर रही है, इज चेजिंग पीछा कर रही है अ रैबिट एक खरगोश का। A fox is chasing for a fox is chasing a rabbit. The rabbit जो खरगोश है, the rabbit is running, run का मतलब दौड़ना, तो इज रनिंग मतलब दौड़ रहा है। The rabbit is running fast यानी तेजी से, रन फास्ट बहुत तेजी से दौड़ रहा है। The bus, bus is crossing, cross कर रही है, पार कर रही है। इज क्रॉसिंग, क्रॉस का मतलब पार करना, तो इज क्रॉसिंग पार कर रही है। अ ब्रिज, एक ब्रिज को पार कर रही है, क्रॉस कर रही है। The bus is crossing a bridge. A deer, एक डियर, एक हिरन, इज ड्रिंकिंग, ड्रिंक का मतलब पीना, तो पी रहा है, इज ड्रिंकिंग वाटर पानी। A deer is drinking water. Children बच्चे, प्लूरल है सब्जेक्ट, तो आर लिसनिंग, लिसन का मतलब सुनना, तो सुन रहे हैं, आर लिसनिंग सुन रहे हैं, केयरफुली ध्यानपूर्वक, केयरफुली ध्यान से, ध्यानपूर्वक। चिल्ड्रन आर लिसनिंग केयरफुली, बच्चे ध्यान से सुन रहे हैं। लुक, लुक का मतलब देखना, लुक के बाद कॉमा लगी है तो लुक देखो। There is a bird, there is a bird nest मतलब कि एक बर्ड नेस्ट है, चिड़िया का घोंसला है। देयर का यूज सब्जेक्ट के रूप में हुआ है, इज यानी है, अ बर्ड नेस्ट एक चिड़िया का घोंसला, इन द ट्री यानी कि ट्री में, पेड़ पर, पेड़ के अंदर, पेड़ के अंदर है, तो look there is a bird nest in the tree, देखो पेड़ पर एक चिड़िया का घोंसला है। तो यहाँ पर आपने देखा इज एम आर के साथ वर्ब में आई एन जी है, यानी कि जो काम है जिस दौरान हम इसको पढ़ रहे हैं वो उस दौरान हो रहा है, उस वक्त हो रहा है। एक मूवमेंट होता है, उस मूवमेंट में, उस क्षण में कोई काम कंटिन्यू है, तो इज एम आर के साथ वर्ब में आई एन जी लग जाता है। मेन वर्ब कौन सी है, हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर आपने देखी। तो आज की प्रोनाउंसिएशन की, उच्चारण की, रीडिंग की क्लास में, Translation की क्लास में बस इतना ही।